Good morning student. Today we are start our second chapter. The name of chapter is counting in group. ठीक है, चलिए इस चैप्टर में हमको क्या सीखना है, काउंटिंग इन ग्रुप। देखिए आपको सिंगल सिंगल काउंटिंग तो आती होगी, ठीक है। जैसे सपोज that मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि ये सर्किल है वन टू, अब मैं आपसे पूछूँ how many circle is there, तो आप काउंट कर लेंगे one two three four and five. तो देखिए ये हो गया सिंगल ऑब्जेक्ट काउंटिंग, ठीक है, यानी आपने सिंगल सिंगल किसी को काउंट किया है। बट इस चैप्टर में हम लर्न करेंगे जब कोई चीज़, कोई ऑब्जेक्ट है एक साथ, तो हम उनको सबसे पहले किस में डिवाइड करेंगे, ग्रुप में। ग्रुप में डिवाइड करने के बाद हम उनको काउंट करेंगे, ठीक है। तो you can see here, read out this question, can you guess how many cups. आपको फाइंड आउट करना है कि ये कितने कप हैं, ठीक है। देखिए दो मेथड हैं, फर्स्ट वाला सिंगल काउंटिंग वाला, जैसे one two three four five and six seven eight nine and ten, ये हो गया single counting method. But we apply the method of group counting, okay. तो वो कैसे करना है, सबसे पहले इन कपों को क्या करेंगे स्टूडेंट, हम ग्रुप में डिवाइड करेंगे। जैसे first line and second line को हमने एक ग्रुप बना लिया, देखिए ये थी फर्स्ट लाइन, ये सेकंड लाइन, एक ग्रुप बना लिया ये। चलिए इनको क्या करते हैं हम एक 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 ग्रुप बनाते हैं, first line and second line को। ये देखो ये और ये ये ये, सॉरी बिल्कुल गड़बड़ हो, देखिए ये बन गया एक ग्रुप, फर्स्ट ग्रुप हो गया, ये वाला सेकंड ग्रुप हो गया और ये वाला थर्ड ग्रुप हो गया। अब स्टूडेंट हम देखेंगे जो फर्स्ट ग्रुप में कितने कप हैं, one two three, second group में थ्री, फोर्थ ग्रुप में फोर, ठीक है। तो टोटल जो group three plus three and plus four, यानी कितने कप्स हो गए स्टूडेंट, टेन, ओके। सेकंड देखते हैं, can you guess how many pair of shoes, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट ये पेयर ऑफ शूज़ बोल रहा है ना कि सिंगल पेयर, यानी एक पेयर में होते हैं दो शूज़, तो हमको दो शूज़ को एक साथ काउंट करना है, तो हमारा वो एक पेयर होगा, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं ये कितना पेयर हुआ, एक पेयर, ये एक पेयर, एक पेयर, ये सब, ये सब सिंगल सिंगल पेयर है, ठीक है। तो आपको सिंगल सिंगल शूज़ नहीं गिनना है, ठीक है। तो देखते हैं ये जो फर्स्ट रो है इसमें कितने पेयर हैं, थ्री, सेकंड वाले में थ्री, थर्ड वाले में थ्री। तो ये ग्रुप बने, यानी पहले ग्रुप में हमारे पास कितने पेयर ऑफ शूज़ हैं student, three pair of shoes. Second group में कितने पेयर ऑफ शूज़ हैं, थ्री, एंड थर्ड में कितने पेयर ऑफ शूज़ हैं, थ्री। तो इसको ऐड कर लेंगे three plus three and plus three. Total कितना हो गया स्टूडेंट? टोटल हो गया हमारे पास nine pair of shoes. Okay, चलिए देखिए यहाँ इन्होंने इसको एक्सप्लेन भी किया है। Three and three is a six cups and four cups below, that should be ten cups. ठीक है, इनका यानी इन्होंने बताया कि जो फर्स्ट जो ग्रुप बनाया था यानी ये वाला, इसमें थ्री थे, सेकंड वाले में थ्री थे एंड लास्ट वाले में फोर थे, तो total that should be ten cups. ठीक है, here you can see explanation. There are three lines. देखिए यहाँ कितनी लाइन्स थी? थ्री लाइन। ये देखिए दिखाते हैं आपको, ये first line, second line and third line. ठीक है, फिर कह रहा है there are three line with three pair shoes in each line, that's make nine pair of shoes. ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था। चलिए now second, look at how different things are kept in group, try to guess the total number without counting each things. देखिए आपको क्या करना है कि ये जो थिंग्स इन्होंने यहाँ ग्रुप में केप्ट की हुई है, इनको आपको ग्रुप में काउंट करना है, ना कि सिंगल सिंगल काउंट करना है। ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ कितने ग्रुप्स बन सकते हैं इनके। देखिए एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये है और एक ग्रुप ये है। तो how many group total? There is four groups. ठीक है, कितने ग्रुप हो गए स्टूडेंट? फोर ग्रुप हो गए। अब देखेंगे हम एक ग्रुप में कितने कप ग्लास हैं, एक दो तीन, तीन ग्लास हैं। तो each group having a three glass and how many groups? Four groups. तो you can divide here one group, two, three and four, क्योंकि कितने ग्रुप हो रहे थे? वन, ये ग्रुप हो रहे थे student one, two, three and four. अब आप देखें एक ग्रुप में कितना था? थ्री, सेकंड में थ्री, थर्ड में थ्री, फोर्थ में थ्री। इनको ऐड किया हमने तो हमारे टोटल निकल के कितने आए ग्लासेस? ट्वेल्व ग्लासेस। ठीक है, आइए सेकंड देखते हैं बैंगल्स। देखिए तो आपको फिर सबसे पहले तो इनका ग्रुप बनाना है। ग्रुप ऑलरेडी बने हुए हैं, जैसे फर्स्ट ग्रुप ये है, सेकंड ये है, थर्ड ये है, फोर्थ ये है, फाइव ये है। ठीक है, ऑलरेडी ग्रुप बने हुए हैं। अब आपको देखना है कि एक ग्रुप में कितने बैंगल्स हैं, तो वन टू थ्री फोर यानी फाइव बैंगल्स हैं टोटल। ठीक है, और कितने ग्रुप में? फाइव ग्रुप है। तो सबसे पहले हम फाइव ग्रुप बनाएंगे, one two three four and five. अब each group having a five bangle, तो one five plus five plus five plus five and plus five, total कितना हो गया?
ट्वेंटी फाइव बैंगल्स, ठीक है। चलिए ये देखते हैं पेयर ऑफ इयरिंग्स। देखिए अब आपको क्या करना है कि पेयर ऑफ इयरिंग्स आपको काउंट करना है। अब मैंने आपको बताया था कि one pair having a two things, ठीक है, आपको याद रखना है कि एक पेयर में कितनी चीज़ें होती हैं स्टूडेंट, दो चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ ये हो गया हमारा एक पेयर, दो, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, यानी कितने पेयर ऑफ इयरिंग हैं, ट्वेल्व। आप इनको सिंगल सिंगल काउंट नहीं करेंगे, one two three four five, तब गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ ये आपसे पूछ रहा है पेयर ऑफ इयरिंग्स, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। There are three groups of spoon. देखिए इन्होंने यहाँ पर पहले एक्सप्लेन कर दिया है कि हमारे पास कितने ग्रुप हैं, थ्री। देखिए वन टू एंड थ्री, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या क्या है कि how many in each group, यानी प्रत्येक ग्रुप में कितने स्पून हैं। तो हम सबसे पहले काउंट कर लेंगे, one two three four five six seven eight, यानी each group having a eight spoon, ठीक है। एंड नेक्स्ट देखते हैं guess the total number of spoon. अब देखिए each group having a eight spoon, और हमारे पास कितने ग्रुप हैं, थ्री, यानी एक ग्रुप में, ठीक है, तीन ग्रुप थे और each group having a eight spoon, और फिर उसको क्या करेंगे हम, ऐड कर देंगे, तो हमारे पास कितना निकलेगा, ट्वेंटी फोर स्पून, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मोर और लेस let us guess, यानी कौन ज़्यादा है कौन कम है, आपको हमको ये फाइंड आउट करना है। राइट द करेक्ट आंसर, यानी जो इसमें करेक्ट होगा हम उस पर राइट का साइन टिक करेंगे। तो you can see here the number of teeth in your mouth, ठीक है। तो हमारे माउथ में कितने टीथ होते हैं, मोर देन फोर्टी और लेस देन फोर्टी। देखिए हमारे माउथ में टोटल नंबर ऑफ टीथ होते हैं थर्टी टू और, ठीक है। अब जब थर्टी टू जो नंबर है वो क्या है, फोर्टी और फोर्टी, ठीक है। तो ये जो थर्टी टू जो है ये क्या है, फोर्टी से कम है, फोर्टी से कम है, ना कि फोर्टी से ज़्यादा। तो more than forty is a wrong answer and less than forty is a right answer, ठीक है। यानी जो हमारे माउथ में टीथ होते हैं वो लेस देन फोर्टी होते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद देखते हैं number of seeds in orange. देखिए ऑरेंज में मैक्सिमम कितने सीड्स होते हैं, मैक्सिमम, अ, थ्री एंड फोर, ठीक है।
तो आप देखेंगे मोर देन फिफ्टी, देखिए ऑरेंज में मोर देन फिफ्टी नहीं होते, is it wrong answer, and less than fifty it is right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, number of match sticks in a match box, more than thirty and less than thirty. I think match box में जो मैच स्टिक होती हैं वो मोर देन थर्टी होती हैं, बहुत सारी होती हैं, आपने देखा होगा। तो हमारे पास ये वाला राइट आंसर होगा and this one is a wrong answer. अब देखिए number of pencil in your class, देखिए इसको कैसे फाइंड आउट करेंगे। देखिए हमारे क्लास में मान लीजिए थर्टी सेवन स्टूडेंट हैं, तो क्या होगा कि हर को एक स्टूडेंट जो होगा वो एक पेंसिल लेके आएगा, तो कितनी पेंसिल हो गई, थर्टी सेवन। ठीक है, तो अब यहाँ देखिए more than forty five and less than forty five, तो हमारी क्लास में नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं बेटा, थर्टी सेवन, यानी कितने हैं, चालीस से कम हैं। और यहाँ पूछा क्या है, फोर्टी फाइव, तो जो स्टूडेंट हैं वो लेस देन फोर्टी फाइव है, तो पेंसिल भी obviously less than, uh, forty five होंगी, यानी this one is a right answer. Okay, चलिए next student, number of spokes in one cycle wheel, यानी एक व्हील में कितना नंबर ऑफ स्पोक्स हैं, ये सवाल आपको खुद से करना है। ओके स्टूडेंट, now आज के लिए इतना ही, बाकी की क्लास, बाकी का जो कॉन्सेप्ट है हम वो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you बच्चों।